Hey guys, welcome back to my YouTube channel. और गाइस आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आप अपनी स्किन को हेल्थी कैसे रख सकते हैं ताकि आपकी स्किन जो है वो हमेशा ग्लो करे। और गाइस अगर आप फेस पैक का यूज़ करते हैं तो आप उसमें क्या गलतियां करते हैं वही मैं आप लोगों को बताऊंगी और कैसे हम उसे यूज़ कर सकते हैं सही तरीके से। So let's get started. Guys हम सब चाहते हैं कि हमारी स्किन ग्लोइंग हो और ब्यूटीफुल दिखे। इसके लिए हम बहुत सारे रेमेडीज़ का भी यूज़ करते हैं, लेकिन हम कुछ गलतियां कर बैठते हैं जो कि हमारे फेस को बहुत ज़्यादा डैमेज कर देती हैं। तो आज हम उन्हीं गलतियों को देखेंगे और कैसे हमें क्या करना चाहिए वो भी देखेंगे। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें अपना मेकअप रिमूव करना चाहिए। बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है रात को हमें अपना मेकअप रिमूव करके ही सोना चाहिए, क्योंकि हमारे फेस पे बहुत ज़्यादा डर्ट होता है जो कि हमारे फेस को बहुत ज़्यादा डैमेज कर देता है। गाइस ये जो डर्ट होता है ना वो रात भर में हमारे फेस के अंदर चले जाता है और हमारे फेस को पूरी तरह ख़राब कर देता है। इसलिए मेकअप रिमूव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। गाइस आप मेकअप को रिमूव करने के लिए आप कोई भी कॉटन पैड से, मेकअप क्लींजर से अपने फेस को आप क्लीन कर सकते हैं, कॉटन बॉल से क्लीन कर सकते हैं। इसके बाद आप किसी भी सूटेबल क्लींजर से, फेस वॉश से अपने फेस को वॉश कर लीजिए। Then इसके बाद हम साफ़ पानी से अपने फेस को वॉश करेंगे। उसके बाद हम किसी भी सॉफ्ट टॉवल से अपने फेस को डैब डैब करके क्लीन करेंगे। और गाइस अगर आप स्क्रब का यूज़ करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप स्क्रब का यूज़ करते हैं क्योंकि हमारे डेड स्किन सेल्स को हटाती है। लेकिन अगर बहुत तेज़ आप स्क्रब करते हैं, आप अपने आंखों के नीचे भी स्क्रब करते हैं तो ये हमारे फेस को डैमेज कर सकती है। गाइस ये हमारे फेस पे रैशेज़ की प्रॉब्लम भी कर सकती है, जिससे हमारी स्किन भी ख़राब हो जाती है। इसके बाद गाइस हमारा आता है फेस पैक। अगर आप फेस पैक यूज़ करते हैं तो इसमें भी ये गलतियाँ बिल्कुल ना करें, जैसे कि आप अपना फेस पैक पूरा ड्राई ना करें, जब वो आधा सूख जाए तभी अपने फेस को वॉश कर लें। और गाइस कभी भी आप अपने आँखों के नीचे के साइड फेस पैक यूज़ नहीं करें, क्योंकि वहाँ की स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, वहाँ पर और भी जल्दी स्किन को डैमेज कर सकती है अगर कुछ भी हार्म चीज़ आपने यूज़ कर ली अपनी आइज़ के नीचे। गाइस अगर आप कोई भी कुछ भी फेस पैक यूज़ कर रहे हो या कोई क्रीम यूज़ कर रहे हो, फेस वॉश यूज़ कर रहे हो, मतलब कुछ भी यूज़ कर रहे हो, तो उससे पहले पैच टेस्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ताकि हमें पहले ही पता चल जाए कि ये हमारे स्किन पे रिएक्शन करेगा। और गाइस फेस को वॉश करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसके बाद आप कोई भी मॉइस्चराइज़र यूज़ करते हैं, आप अपनी स्किन के अकॉर्डिंग मॉइस्चराइज़र यूज़ करेंगे। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप क्रीम बेस यूज़ करेंगे मॉइस्चराइज़र। अगर आपकी स्किन जो है वो ऑयली है तो आप करेंगे जेल बेस।
गाइस, आप जेल बेस में कोई भी जेल बेस वाला क्रीम यूज़ कर सकते हैं। आजकल बहुत सारे ऑयली स्किन के लिए आ गए हैं क्रीम। और अगर आप चाहते हैं तो आप घर का एलोवेरा जेल भी यूज़ कर सकते हैं, तो वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, मॉइस्चराइज़ कर देता है हमारी स्किन को। इसके साथ साथ आप अपने डाइट पर भी ध्यान दीजिए, जैसे कि आप सलाद खाइए, ढेर सारा ड्राई फ्रूट्स खाइए, फ्रूट्स खाइए, मतलब बाहर की चीज़ें इतना अवॉइड कर सकते हैं उतना अवॉइड कीजिए। सो गाइस, अगर आप इन tips को फॉलो करेंगे तो आपको अपनी स्किन में बहुत ज़्यादा फ़र्क दिखेगा। अगर गाइस आप लोग अपनी स्किन का ख्याल रखेंगे तो आपकी स्किन हमेशा ही ब्यूटीफुल दिखेगी और ग्लोइंग भी दिखेगी और साथ साथ में हेल्थी भी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो अपनी फ्रेंड के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय।